जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन करते हैं आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। Accounting Equation का ये कारवां चल रहा है और हम लोग आज अपने तीसरे पड़ाव यानी तीसरे लेक्चर की तरफ चल रहे हैं आपके इस Accounting Equation वाले चैप्टर को लेकर। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, क्वेश्चन ऑलरेडी आपकी स्क्रीन पे है, ज़रा ध्यान से इसको पढ़ेंगे और फिर इससे रिलेटेड जो आपका Accounting Equation होता है उसे फिर हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। देखिए क्या लिखा है, कहता है कि एक आ, मिश्रा ट्रांसपोर्ट है, इन्होंने क्या किया है कि छः लाख रुपया आपका इन्वेस्ट किया है। अब यहाँ पर कल अगर आपको याद हो तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि आप हमेशा नेचर ऑफ बिजनेस को ज़रूर ध्यान रखेंगे। दो चीज़ें जो मैंने आपको बताई थी, एक आपका था कि आपको कैश और क्रेडिट कैसे पहचानना है और दूसरा आपको नेचर ऑफ बिजनेस को कैसे जानना है, क्योंकि नेचर ऑफ बिजनेस से ही ये पता चलेगा कि ये Assets आपके लिए फिक्स Assets कहलाएगी या ये Assets आपके लिए करंट Assets कहलाएगी। ठीक है, तो मिश्रा ने क्या किया कि छः लाख रुपया इन्वेस्ट किया, तो सीधा सीधा मतलब ये है कि छः लाख रुपए से इनका कैश बैलेंस क्या हो गया, बढ़ गया। छः लाख से इनका कैश बैलेंस बढ़ा और छः लाख से इनका आपका capital बैलेंस भी बढ़ गया है। ठीक है, ओके। फिर कहता है कि आपने ट्रक परचेज़ किया है। अच्छा ट्रक, भाई सीधी सी बात है, आप ट्रांसपोर्ट वाले हैं तो आपका काम ही ट्रक वाला होगा, तो ट्रक भी आपके लिए क्या होगी, Assets ही होगी। तो आपने ट्रक परचेज़ किया है, लेकिन अब ये नहीं पता चल रहा है कि ये कैश है या क्रेडिट। तो मैंने आपको कल पहचानने के लिए चार एग्जाम्पल बताए थे, उनमें से आप ज़रा देखकर मुझे बताइए कि ये क्या है, कैश है या क्रेडिट है। तो ऑब्वियसली सर इसमें नाम नहीं मेंशन है तो हम इसे क्या मानेंगे, कैश मानेंगे। यानी आपका कैश बैलेंस चार लाख तीस हज़ार से कम हो गया और आपका ट्रक बैलेंस क्या कहते हैं, चार लाख तीस हज़ार से बढ़ गया और आपके capital और Liability पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा। ठीक है, फिर उसके बाद आपने कहता, तीसरा पॉइंट कहता है कि आपने एक इक्विपमेंट परचेज़ किया है। इक्विपमेंट भी बेटा आपके लिए एक Assets ही होती है। ठीक है, जैसे आप ये मान लीजिए इक्विपमेंट आप कुछ भी ले सकते हैं ट्रक को लेकर। ठीक है, जैसे टायर बदलने वाला आप ले लीजिए या कोई भी मशीनरी आप ले लीजिए। ठीक है, तो वो आपने क्या किया है कि क्रेडिट पे बाय किया है। तो क्रेडिट पे बाय किया है मतलब आपकी Assets तो बढ़ रही है नौ हज़ार रुपये से इक्विपमेंट के रूप में, कैश पर आपके कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन हाँ सर हमारे Liability पे प्रभाव ज़रूर पड़ेगा और हमारा Liability बैलेंस जिसे हम क्रेडिटर कहेंगे वो आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ठीक है, आपका Liability क्या हो जाएगा बेटा, बढ़ेगा और आपका Assets क्या हो जाएगा, एक मिनट, आपका Assets क्या हो जाएगा, ये भी बढ़ जाएगा। ध्यान से सुनिए, अब ध्यान से सुनिए, जब भी भी आप कोई भी सामान उधार में ख़रीदते हैं तो आप हमेशा याद रखिए कि आपका दायित्व बढ़ेगा क्योंकि आपको फ्यूचर में देना है, ठीक है। पॉइंट नंबर तीसरा ये कहता है। पॉइंट नंबर दूसरा कहता है कि आपने ट्रक परचेज़ किया था, कैश में परचेज़ किया था तो कैश घटा, ट्रक बढ़ गया, Assets और, अ, capital और Liability पे कोई प्रभाव आपका नहीं पड़ेगा, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं आपके, अच्छा इन तीनों पॉइंट ले, इन तीनों पॉइंट को लेकर कोई समस्या तो नहीं ना? चलिए फिर अब बात करते हैं हम पॉइंट नंबर फोर की। पॉइंट नंबर फोर कहता है कि एक बिल है बेटा जो कि कितने रुपए का है, चार, अ, सात लाख सात हज़ार दो सौ रुपये का है, ठीक है। कितने का बिल है? सात हज़ार दो सौ रुपये का है। और क्या लिखा है कि a bill of seven thousand two hundred for transporting the goods was sent to mister Ashraf a customer, a customer. अब आप एक देखिए, कस्टमर से हमें बिल रिसीव होगा या कस्टमर को हम बिल देंगे? देखिए यहाँ पे एक लॉजिक आप समझिए, आपने एक चैप्टर पढ़ा होगा बिल ऑफ एक्सचेंज, ठीक है, उसको थोड़ा सा मैं आपको रिवाइज कराऊंगा, आपको इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। बिल ऑफ एक्सचेंज में क्या होता था कि हम क्या करते थे, हम सेलर होते थे और ये हमारा क्या होता था, परचेजर होता था। हम कोई भी सामान क्या करते थे, उधार में जब बेचते थे तो बाद में हम क्या करते थे, एज अ सेलर एक बिल बेटा ड्राफ्ट करते थे, एक बिल क्या करते थे हम लोग, ड्रॉ करते थे और इस बिल को हम अपने परचेजर के पास भेजते थे फॉर द एक्सेप्टेंस। ध्यान से सुनिए, इस बिल को हम अपने परचेजर के पास भेजते थे फॉर द एक्सेप्टेंस, और जब वो उस बिल पे अपनी सिग्नेचर कर देता था, यानी वो जब अपनी एक्सेप्टेंस दे देता था, तो फिर वो बिल को फिर वापस आपके पास क्या कर देता था, रिटर्न कर देता था, सही है। तो आप ये जानिए कि हम जो कस्टमर को बिल दे, दे रहे हैं, हम जो कस्टमर को क्या कर रहे हैं, बिल दे रहे हैं, वो सिर्फ एक्सेप्टेंस के लिए दे रहे हैं, है तो वो हमारे लिए क्या Assets ही ना, है तो वो हमारे लिए क्या Assets, क्योंकि वो बिल जैसे ही हमारा, अ, क्या कहते हैं परचेजर एक्सेप्ट करेगा, ऑटोमेटिक वो बिल किसका नाम, किसके नाम पे कन्वर्ट हो जाएगा, बिल रिसीवेबल के नाम पे कन्वर्ट हो जाएगा ना। और इसके लिए वो बिल किसका काम करेगा, बिल पेबल का काम करेगा। अब दिमाग में कुछ आया? अब दिमाग में कुछ आया? बताओ ज़रा, या आया कि नहीं आया?
समझो ध्यान से भाई, आपने क्या किया, देखो ट्रांसपोर्ट वाले हैं, अब ट्रांसपोर्ट वाले क्या करेंगे, सामान एक जगह से दूसरे जगह भेजेंगे, तो हमने सामान एक दूसरे जगह से भेजा, तो हमारा जो कस्टमर है उसने हमें क्या दे दिया बेटा, सात हज़ार दो सौ रुपये का हमें बिल दे दिया कि सर आपको हम बिल, मतलब हमने उसको बिल दिया और वो बाद में हमें क्या दे देगा, पैसा दे देगा। तो हमारे पास पैसा आएगा कि नहीं आएगा? हमारे पास क्या आएगा, पैसा आएगा, लेकिन अभी नहीं आ रहा है, बाद में आ रहा है। लेकिन अभी मेरे पास क्या आ रहा है, बिल आ रहा है। बिल आ रहा है यानी बिल रिसीवल आ रहा है। क्या आ रहा है, बिल रिसीवल आ रहा है। अब बात समझ में आ गई। अब इससे सर क्या होगा, क्या प्रभाव पड़ेगा? भाई सीधी सी बात है, इधर से हमारे Assets में बिल रिसीवेबल बढ़ जाएगा और उधर से हमारा capital भी क्या हो जाएगा आपका, बढ़ जाएगा, क्योंकि ये है तो हमारे लिए प्रॉफिट ना। कुछ याद आया, दिमाग चला? चलो आगे देखते हैं। फिर देखिए क्या लिखा है, देखिए इसी के नीचे देखिए पॉइंट लिखा है, कहता है cash of rupees six thousand is a receive from the customer who was a billed, who was the billed. अब देखो छः हज़ार हमें रिसीव हो गया, ध्यान से देखिए बाबू, छः हज़ार हमें रिसीव हो गया इसी बिल का, छः हज़ार हमें रिसीव हो गया क्या, इसी बिल का। इसका मतलब हमारा छः हज़ार से कैश बढ़ा और हमारा बिल कितने से घटेगा, छः हज़ार से हमारा बी आर क्या हो जाएगा, घट जाएगा। capital और Liability पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। बात समझ में आ गई बेटा, बात आ गई समझ में, दिक्कत तो नहीं अब। फिर आगे पॉइंट कहता है बेटा कि रिसीव बाईस हज़ार तीन सौ in cash for the transporting goods. सीधी सी बात है, हमने गुड्स दिया, इस बार हमें क्या मिल गया, कैश मिल गया, यानी हमारा कैश बैलेंस बढ़ गया और इधर से हमारा कौन सा बैलेंस बढ़ जाएगा, capital बैलेंस बढ़ जाएगा। इधर से हमारा कैश बैलेंस बढ़ा और इधर से हमारा कौन सा बैलेंस बढ़ा, capital बैलेंस बढ़ गया। ठीक है बेटा। देखो यहाँ पे कंफ्यूजन क्या हो रही है मैं आपको बताऊँ। यहाँ पे कंफ्यूजन ये हो रही है कि आपको लग रहा है कि सर सामान तो बेच नहीं रहे हैं लेकिन फिर भी पैसा मिल रहा है। अरे आप ट्रांसपोर्टेशन वाले हैं, आप सामान नहीं बेचेंगे, आप सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। आप क्या प्रोवाइड करेंगे? सर्विसेज। जैसे आप बस पे जब चढ़ते हो तो बस में जो बस वाला होता है वो आपको कुछ बेचता है कि आपसे सिर्फ पैसा लेता है? बताइए, आपसे पैसा लेता है ना उतनी दूरी का जितनी दूरी आप जाएंगे। ठीक है। फिर अगला पॉइंट कहता है आपका कि, uh, payment of rupees five thousand was a made in the equipment purchase. अब देखिए यहाँ पे जो आपने इक्विपमेंट खरीदा था, सामने देखो बाबू, सामने देखेंगे, ये जो आपने इक्विपमेंट यहाँ पे खरीदा था उसका आपने यहाँ पे क्या कर दिया, पेमेंट कर दिया।
यहाँ पे आपका क्या इंक्रीज हुआ था याद है? यहाँ पे आपका इक्विपमेंट इंक्रीज हुआ था और आपकी Liability भी बढ़ी थी, है ना। और यहाँ पे जब आपने पेमेंट कर दिया तो आपका क्या होगा बेटा, जो आपकी लाइबिल, आपका कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, घट जाएगा, और आपकी Liability भी क्या हो जाएगी बेटा, घट जाएगी। आपकी Liability भी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। क्लियर हो गया। फिर आगे क्या कहता है कि paid expenses in the different type, और ये आपने एक्सपेंस पे किया है सत्रह सौ रुपये, तो कैश घटा और फिर आपका क्या घटा, capital घटा। ठीक। फिर कहता है इक्विपमेंट ऑफ बारह सौ was a withdraw from the business for the Mishra for the personal use. ठीक है, आप अपने घर लेके चले गए, इक्विपमेंट बारह सौ घट जाएगा और आपका capital भी आपके ड्राइंग के नाम से क्या हो जाएगा, घट जाएगा। क्लियर हो गया। <clears throat> जी जी जी, क्योंकि ये आपका ड्राइंग है ना। अब चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं आपके लिए। अब बोलिए, क्या आप किसी को कोई सवाल? पॉइंट नंबर बताइए। ई है कस्टमर से, इधर देखिए, आपने अशरफ से बिल रिसीव किया था, अशरफ से क्या किया था, बिल रिसीव किया था, उसी बिल का आपको छः हज़ार रुपये मिल गया, तो आपका बी आर घटेगा और कैश बैलेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। सिंपल सा तो लॉजिक है। ठीक है, चलिए फॉर्मेट बनाएँगे सभी लोग। क्या क्या हो गया बेटा, कौन सा क्या हो गया भैया? चलिए बिजनेस स्टार्ट, बिजनेस स्टार्ट क्या होगा बेटा, हमारा कैश कितने से बढ़ेगा, छः लाख से। हमारा कैश कितने से बढ़ेगा, छः लाख से। और हमारा capital क्या होगा, हमारा capital भी आपका छः लाख से बढ़ जाएगा। capital भी हमारा छः लाख से क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ठीक है, पहले पॉइंट में किसी को कोई दिक्कत तो नहीं ना? चलिए फिर आगे बढ़ते। छः लाख और इधर आपका छः लाख। ठीक है बेटा। दूसरा पॉइंट कहता है कि आपने ट्रक परचेज किया है, ट्रक परचेज, ट्रक आपने परचेज किया है किसमें बाबू, कैश में ना, तो आपका कैश कितने से घटेगा, फोर लाख थर्टी थाउजेंड, और इधर आपका ट्रक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा फोर लाख थर्टी थाउजेंड से। आपके capital पे कोई इफेक्ट पड़ा नहीं सर। चलिए अब अगला पॉइंट देखते हैं, बैलेंस उतारिए, कितना आएगा यहाँ पे, one lakh seventy thousand plus four thirty, और यहाँ पे आपका कितना, सिक्स लाख। ठीक है, तीसरा पॉइंट देखेंगे, कहता क्या है, आपने इक्विपमेंट परचेज किया है on credit, equipment purchase on credit. ठीक है, तो इक्विपमेंट कितने का है बेटे, यहाँ पे आपका इक्विपमेंट नाम की Assets क्या हो जाएगी आपकी, बढ़ जाएगी। कैश पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, ट्रक पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा। इक्विपमेंट आपका कितने रुपए से बढ़ेगा, नौ हज़ार से, और इधर आपका क्रेडिटर, क्रेडिटर आपका इंक्रीज हो गया, capital पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, इधर आपका क्रेडिटर नौ हज़ार से बढ़ गया। ठीक, बैलेंस बेटे one lakh seventy thousand, four lakh thirty thousand, और इधर आपका कितना, नाइन थाउजेंड, इधर कितना सिक्स लाख, और इधर कितना आपका नाइन थाउजेंड। ठीक है, चलो ध्यान देंगे।
देखो मेरी क्लास किसी विधानसभा से कम थोड़ो ना है, और नहीं तो क्या, सब एक से एक नेता लोग हैं। आगे देखेंगे, बार बार मुझे शांत कराना पड़ा है। माननीय बैठिए, माननीय सदन की मर्यादा बनाए रखिए। <laughs> हे भगवान। आइए ई वाला देखते हैं। तो आपको बिल मिला बेटा, बिल रिसीव। डी वाला देखेंगे तो आपके कैश पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा है, आपके ट्रक पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा है, इक्विपमेंट पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा है, सही है ना। और इधर आपका बिल क्या हो जाएगा बेटा, प्लस यहाँ पे क्या लिखेंगे, बी आर. बी आर कितना बेटा, हम्म, बहत्तर सौ ना, सात हज़ार दो सौ, सात हज़ार दो से बी आर बेटा, तो सात हज़ार दो सौ से आपका capital भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, Liability पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा। ठीक भैया, चलिए हो जाता है, कोई बात नहीं। तो बेटा बैलेंस बताएंगे, one lakh seventy thousand plus four lakh thirty thousand plus nine thousand plus सात हज़ार दो सौ, और इधर बेटा कितना आ जाएगा, छः लाख बहत्तर हज़ार दो सौ, और यहाँ पहले यहाँ कितना हो जाएगा आपका, नाइन थाउजेंड। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत तो नहीं ना इतने में? ठीक है, चलें आगे, चलिए आगे चलते हैं। अब फिर आगे क्या कहता है बेटा, ये वाला पॉइंट देखिए, ई वाला एक बार फिर से देखिए, कहता है कि आप कैश रिसीव ऑफ द छः हज़ार receive from the customer who was billed, जिसको हमने बिल लिखा था उसने मुझे छः हज़ार रुपये का क्या कर दिया, भुगतान कर दिया, यानी बिल से हमें पैसा रिसीव हो गया है। Cash receive from B R.
ठीक है, कितना रिसीव हुआ है हमें? छः हज़ार। तो छः हज़ार अगर हमें रिसीव हुआ है तो सीधी सी बात है हमारा छः हज़ार से कैश बैलेंस बढ़ेगा। हमारे ट्रक पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, हमारे इक्विपमेंट पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, लेकिन हाँ हमारा बी आर छः हज़ार से क्या हो गया, घट गया। ठीक है बेटा, अरे ऑब्वियसली कम हो जाएगा, दोबारा थोड़ा ना उससे लोगे। बेटा कितना आ जाएगा यहाँ पे, one lakh seventy six thousand plus four lakh thirty thousand plus nine thousand, और यहाँ पे माइनस करने के बाद कितना आएगा आपका बेटा, माइनस करने के बाद कितना आएगा आपका, बारह सौ ना, यहाँ पे कोई प्रभाव नहीं, प्लस नौ हज़ार, हाँ यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो, ठीक। चलिए अगला देखेंगे, कहाँ माइनस माइनस लिख, अरे हो गया, हो जाता है, माननीय से ही गलती नहीं होती, हम लोगों से भी हो जाती है भाई। आगे देखेंगे फिर क्या कहता है आपका, चलिए देखिए ध्यान से, अगला पॉइंट क्या कहता है आपका, रिसीव बाईस हज़ार तीन सौ in cash of the transporting good. ठीक है, आपको कैश रिसीव हुआ, कैश रिसीव बेटा बाईस हज़ार तीन सौ से आपका कैश बैलेंस बढ़ा, ट्रक पे कोई प्रभाव नहीं, इक्विपमेंट पे कोई प्रभाव नहीं, बी आर पे कोई प्रभाव नहीं, लेकिन हाँ बाईस हज़ार तीन सौ से आपका capital बढ़ेगा, Liability पे कोई प्रभाव नहीं। चलिए बैलेंस बताएंगे कितना आएगा, one lakh three hundred plus four lakh thirty thousand plus nine thousand plus, और यहाँ पे बेटे बेटा इधर six lakh seventy two thousand है, सेवेंटी टू हंड्रेड है, कितना, six two nine five double zero plus nine thousand, ठीक है।
ठीक है, ध्यान देंगे, सिक्स ज़ीरो जोड़ लेता हूँ मैं भाई, टू टू, ठीक है। चलिए फिर कैश रिसीव वाला हो गया। फिर अगला पॉइंट कहता है आपका क्या, payment was five thousand equipment purchase, यानी इक्विपमेंट पे आपने पेमेंट किया है, ठीक है, कैश पेड टू क्रेडिटर, ठीक है, cash paid to the creditor. बेटा यहाँ पे कितना पे किया था आपने, फाइव थाउजेंड। फाइव थाउजेंड से आपका कैश घटेगा, इस पे कोई प्रभाव नहीं, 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 लेकिन हाँ पाँच हज़ार से आपकी Liability घट जाएगी। बेटा इक्विपमेंट Assets है, इससे कहाँ माइनस होगा। चलिए ध्यान देंगे, one nine eight three double zero minus five thousand, one lakh ninety three thousand three hundred plus four lakh thirty, four lakh thirty thousand plus nine thousand plus बारह सौ, और यहाँ तो बैलेंस वही सेम उतरेगा, यहाँ पे प्लस फोर थाउजेंड। ठीक है भैया, हो गया का हमारा काम, आगे बढ़ते हैं। अब फिर उसके बाद अगला क्या था आपका, कहता है एक्सपेंसेस आपने पेड किया है और, अ, सत्रह सौ रुपये का, ठीक है, एक्सपेंस पेड, एक्सपेंस पेड, तो आपका कैश सत्रह सौ से घटेगा, आपके ट्रक, आपके इक्विपमेंट, आपके बी आर पे कोई प्रभाव नहीं, लेकिन हाँ आपके capital पे सत्रह सौ घट जाएगा और आपका जो क्रेडिटर है उस पे भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। चलिए बैलेंस देखेंगे, one nine one six double zero plus four lakh thirty thousand, nine thousand plus twelve hundred, यहाँ पे सिक्स टू नाइन Five double zero minus सत्रह सौ, six two seven eight double zero plus four, ठीक है, क्लियर। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। ये हो गया हमारा एक्सपेंसेस पेड। नाउ नेक्स्ट क्या है आपका, एक लास्ट था और वो है आपका कि आपने इक्विपमेंट विड्रॉ कर लिया है बारह सौ पर्सनल यूज़ के लिए ना, तो आइए इसको भी निपटा दें। अच्छा, विड्रॉ किया है यानी आपने ड्राइंग किया है, इक्विपमेंट विड्रॉ, तो आपके कैश पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, ठीक है, आपके ट्रक पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, हाँ आपके इक्विपमेंट पे कोई प्रभाव ऑब्वियसली पड़ेगा, कितना, पंद्रह सौ, प्लस आपके बी आर पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, हाँ आपके capital पे प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, ऑब्वियसली पड़ेगा सर, और आपकी Liability पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा। लीजिए फाइनल इक्वेशन यहीं पे समाप्त होता है। चलो जल्दी से आंसर देख लेते हैं। One nine one six double zero plus four lakh thirty thousand plus नौ हज़ार माइनस पंद्रह सौ, बैलेंस आ जाएगा आपका सात हज़ार पाँच सौ प्लस यहाँ पे बारह सौ और यहाँ पे six two seven eight double zero minus पंद्रह सौ, यहाँ आ जाएगा सिक्स टू सिक्स, बारह सौ की पंद्रह सौ, बारह सौ, ओके तो यहाँ बारह सौ लिख दो, उसमें क्या है, कोई बात नहीं भैया, नौ हज़ार में से बारह सौ घटाओ, हो जाता है। लीजिए यहाँ पे बारह सौ कर लीजिए। मेरे दिमाग में ना वो शोले वाली मूवी घूम रही है, six two seven eight double zero minus बारह सौ, अरे और नहीं तो क्या, कुल होते हैं। और यहाँ पे बेटा फोर थाउजेंड लीजिए, फाइनल इक्वेशन आपके सामने है। बताइए <clears throat> तो दिक्कत तो नहीं अब ना? देखो जानते हो क्या होता है कि जब भी, भी हम लोग इस तरीके के क्वेश्चन करते हैं तो हमें दस पॉइंट में से सिर्फ एक या दो पॉइंट में ही हम फंसते हैं, बाकी सारे पॉइंट हमें आते रहते हैं। और एक दो पॉइंट में अगर हम फंसे तो हमें ऐसा लगता है अगर ये सर ये तो बहुत बड़ा पहाड़ है।
बस थोड़ा सा आपको अपना नॉलेज को थोड़ा सा इन्हेंस करना है और थोड़ी सी सोचने की क्षमता को और बढ़ाना है, ठीक है। चलो जल्दी से इसका फोटो वोटो अगर खींचना है किसी को खींच ले। अच्छा सारे नोट कर लिए हो, चलिए बड़े लायक हो गए हो सारे। आपने एक मूवी देखी होगी, नहीं नहीं वो जिसमें कहता है कि एक चुटकी सिंदूर की कीमत तुम क्या जानो, तो उसी तरीके से एक छोटी सी गलती आपकी पूरी क्वेश्चन को खराब कर सकती है, ठीक है। तो एक चुटकी सिंदूर और एक छोटी सी गलती बहुत कुछ गड़बड़वा सकती है बेटा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। बस हाँ ये वाला देख लेते हैं। अरे इसी बहाने राधे राधे हो जा रहा है। रा-, चलो आओ देखते हैं। चलो देखो <clears throat> राधा जी वाला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, मेरा फेवरेट है। अरे सब आओ देखते हैं। तो देखिए इसमें क्या लिखा है, कहता है कि बिजनेस स्टार्ट किया आपने पाँच लाख रुपए से, तो सीधी सी बात है क्या होगा बेटा, कैश और capital आपका क्या हो जाएगा, दोनों तरफ से बढ़ जाएगा। रेंट आपने पेड किया है एडवांस में, तो अब देखो आपने रेंट पे किया तो इसका मतलब आपकी Assets क्या, आपका कैश बैलेंस क्या हो गया होगा, घट गया होगा। और आपको मैंने कल बताया था कि अगर आप कोई भी एक्सपेंसेस एडवांस में पे करते हैं वो आपकी क्या हो जाती है, Assets हो जाती है, है ना, क्या हो जाती है, Assets हो जाती है। कल बताया था कॉन्सेप्ट की नहीं बताया था, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस वाला, प्रीपेड वाला, एक्रूड वाला, एडवांस वाला, बताया था कि नहीं बताया था कल वाला, ठीक है। तो इसमें आपकी प्रीपेड एक्सपेंस नाम का जो प्रीपेड रेंट नाम का है वो आपका बढ़ जाएगा। फिर आपने क्या किया है बेटा कि आपने इन्वेंट्री बाय की है, कितने रुपए की, अस्सी हज़ार की इन्वेंट्री बाय की है, and on the account of twenty thousand from the, ये हटाइए, फ्रॉम द राधा, ठीक है, ध्यान देंगे। आपने इन्वेंट्री बाय की कितने रुपए की, अस्सी हज़ार की, और आपने पेमेंट किया है कितना, थोड़ा सा समझो ध्यान से इसको। देखिए क्या लिखा है, कहता है कि आपने इन्वेंट्री परचेज की है अस्सी हज़ार की and the account of rupees twenty thousand from Radha. मतलब आपने राधा के Account से पैसा विड्रॉ किया है। राधा के Account से अगर आपने पैसा विड्रॉ किया है तो ज़रा आप बताओ मुझे, जो राधा का Account है वो है तो capital ना, वो उसकी capital को बढ़ाएगा कि घटाएगा? उसकी capital को बढ़ाएगा कि घटाएगा? बढ़ाएगा। क्योंकि आपको मैंने बताया था कि जो भी ओनर कुछ भी लेकर आता है, चाहे कैश में लेकर आता है, चाहे काइंड में लेकर आता है, चाहे जैसे भी लेकर आता है, वो आपकी कैप कैप भाई एक बात बताइए, जब बिजनेस स्टार्ट हुआ तो जो भी खर्चा होगा बिजनेस का वो बिजनेस ही तो पे करेगा। जब बिजनेस स्टार्ट हुआ है तो बिजनेस का खर्चा कौन पे करेगा? बिजनेस। लेकिन अगर बिजनेसमैन पे कर दे बिजनेस के बिहाफ पर, ध्यान से सुनिए, अगर बिजनेसमैन पे कर दे बिजनेस के बिहाफ पर तो बिजनेस की capital बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? बढ़ेगी। बिजनेस की capital क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी। और अगर कोई Assets बिजनेसमैन अपने पास लेकर चला आया बिजनेस से, तो उसकी capital क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ठीक है, तो अभी आप आगे देखो, फिर क्या कहता है आपका कि आपने मार्केटेबल सिक्योरिटी बाय किया है एक लाख रुपए का, तो मार्केटेबल सिक्योरिटी यानी आपकी Assets बढ़ी और आपका कैश क्या हो जाएगा? घट जाएगा। फिर आपने कैश सेल किया है, बीस हज़ार का स्टॉक था और आपने इसको बेचा कितने में? तीस हज़ार में। बीस हज़ार का स्टॉक था, बेचा कितने में? तीस हज़ार में। तो आपको दस हज़ार का प्रॉफिट हो गया कि नहीं हो गया? बताओ, हो गया ना? फिर क्या कहता है कि during the period rent, rent आपका क्या हो गया? एक्सपायर हो गया, कितने रुपए का? दो हज़ार का। हो गया सर, ये क्या है, ये क्या है सर? अरे भाई, आपने रेंट कितने का दे रखा था? साल भर का दे रखा था ना, और साल भर का कितना दे रखा था? छः हज़ार। और आपका दो हज़ार इस साल का क्या हो गया? ख़त्म हो गया। तो जब दो हज़ार ख़त्म हो गया तो हम उस रेंट वाले में से घटाएंगे कि नहीं घटाएंगे? अब याद आया? और ये एक्सपेंस है तो इसका प्रभाव किस पे पड़ेगा? आपके capital पे भी तो पड़ जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? फिर क्या कहता है कि आपने ड्यूरिंग द ईयर कमीशन प्राप्त किया है, ये जो आपने मार्केटेबल सिक्योरिटी की थी, अच्छा आपने पेड किया है, सॉरी माफ़ करिएगा, आपने क्या किया है? पेड किया है, तो आपका कैश क्या हो जाएगा? घट जाएगा, और आपका उधर से capital बैलेंस भी क्या हो जाएगा? घट जाएगा। <clears throat> फिर आपने डिविडेंड रिसीव किया है, इधर से आपका कैश बढ़ जाएगा और उधर से आपका capital भी क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। फिर आपने क्या किया है कि पेड टू मिस्टर, कहाँ गया यार, Tahir, Tahir in the full settlement उन्नीस हज़ार। ओ हो हो, अच्छा ठीक है, अच्छा अच्छा।
अच्छा यहाँ पे जो मैंने कट किया था वो मिस्टर ताहिर थे। ओ हो हो, ठीक है, ध्यान दो। <clears throat> ठीक है, इसको अभी क्वेश्चन में कराते समय कराते हैं। ठीक है, ये वाला विड्रॉ वाला, ये तो आपका स्टॉक घटा देगा और आपके capital को घटा देगा। अभी इस वाले पॉइंट को और इस वाले पॉइंट को एक साथ अभी क्वेश्चन में फिर से आपको हम कराते हैं। ठीक है, चलिए फॉर्मेट बनाइए सभी लोग जल्दी से, बना लिए सभी लोग? मतलब जो जो आ रहा है उसको पहले से करके बैठे हो, हैं स्मार्ट हो सारे, सही है भैया, माननीय माननीय माननीय। देखो क्या होता है कि नौ साल भर में दो दो बार नवरात्र आता है, तो गुरुजी, अ, दोनों बार नौ नौ दिन का व्रत रहते हैं। नहीं नहीं, उसका <laughs> बेटा उसका मुझे फल मिल रहा है। मेरी कोचिंग में, मतलब मेरी जो क्लास है, पर्सनल जो मेरी क्लास है, उसमें 95% बच्चियाँ ही हैं, खाली 5% बच्चे हैं। और इस क्लास में देखो एक आया था वो भी भाग गया। चलो अच्छा आओ देखो, चलिए पहला बिजनेस स्टार्ट किया आपने, बिजनेस स्टार्ट। बेटा इधर से आपका कैश बढ़ेगा और इधर से आपका क्या बढ़ जाएगा, capital. बेटा कैश कितने से बढ़ेगा, और इधर से आपका capital भी क्या हो जाएगा, 5 लाख से बढ़ जाएगा। ठीक है, ओके, चलो आगे देखते हैं। फिर कहता है आपने रेंट पे किया है एडवांस में, ठीक है, लाइन खींचो जल्दी से। सबसे ज़्यादा नाटक तो ये लाइन ही खींचने में लगता है। अरे तो क्या करो, नंबर वन यहीं मिलेगा बेटा। क्लोजिंग हम लोग पता करते हैं ना। नहीं बेटा, 2-3 तक कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन आप ये जानो कि हर इक्वेशन आपके चेंज होता रहता है ना। मार्किंग जैसे अगर मान लीजिए Accounting Equation क्वेश्चन आ रहा है और अगर ये 5 नंबर का है मान लीजिए, कितने पॉइंट हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो हर पॉइंट आपका कितने नंबर का होगा, 2 पॉइंट 1 नंबर का, मतलब एक पॉइंट आधा नंबर का है। जितना पॉइंट आप सही करेंगे उतना आपको आधा आधा मिल जाएगा। हाँ?
चलिए आइए आगे देखते हैं। Rent paid in advance, rent paid in advance. बेटा आपका कैश क्या हो जाएगा, कितना, कितना पे किया आपने, छः हज़ार पे किया है, तो आपका कैश बैलेंस इधर से घटेगा, प्लस एडवांस रेंट इधर से आपका छः हज़ार क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, आपके capital पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। ठीक, यहाँ बैलेंस कितना आ जाएगा बाबू, four lakh ninety, four lakh ninety four thousand plus six thousand plus इधर आपका बेटा फाइव लाख। ठीक, फिर तीसरा पॉइंट क्या कहता है आपने, तीसरा पॉइंट आपने परचेज़ किया है कैश से, ठीक है, और इधर आपने बीस हज़ार जो किया है बेटा वो उधार से किया है। ठीक है, बीस हज़ार आपने क्या किया है, ऑन Account का मतलब आप लोग लिख लीजिएगा क्रेडिट से है। ठीक है, ऑन Account का मतलब आपका किससे होता है, क्रेडिट से होता है। तो आपने मिस्टर ताहिर से उधार में सामान खरीदा, कितने रुपए का, बीस हज़ार रुपये का ख़रीदा। तो अब आप मेरे को ये बताओ कि आपके पास स्टॉक आया कितने का, आपके पास स्टॉक कितने रुपए का आया है, एक लाख रुपए का आपके पास स्टॉक आया है। ठीक है, तो गुड्स परचेज, ठीक है, गुड्स परचेज, ये हमारे स्मार्ट हैं। तो अस्सी हज़ार से आपका कैश क्या हो जाएगा बेटा, घट जाएगा, एडवांस पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, स्टॉक, और स्टॉक कितने से बढ़ेगा आपका, एक लाख से। और इधर आपका ताहिर यानी क्रेडिटर, और क्रेडिटर कितने से बेटा, प्लस बीस हज़ार से आपका क्रेडिटर क्या हो जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा। बीस हज़ार से आपका क्रेडिटर क्या हो जाएगा बेटा, इंक्रीज़ हो जाएगा। तो दिक हम्म, नहीं, अरे इसका इफेक्ट देख लीजिए ना, एक लाख माइनस अस्सी हज़ार बैलेंस कितना आ गया, बीस हज़ार। इधर भी देखो चेंजेस कितना आ रहा है आपका, बीस हज़ार का ही तो आ रहा है। ठीक है बेटा प्रियांशु, ठीक है दीपा, दिक्कत तो नहीं, बिट्टी, प्रशंसा का बेटा, भैया।
चलो आगे देखेंगे। चलिए अगला पॉइंट देखेंगे बेटा। आपने मार्केटेबल सिक्योरिटी बाय की है कितने रुपए की? एक लाख की। मार्केटेबल सिक्योरिटी तो वो भी नगद में की है, तो आपका अच्छा बैलेंस तो बताया ही नहीं यार आप लोगों ने, बैलेंस फोर लाख चार लाख चौदह हज़ार प्लस एक लाख, इधर बेटा पाँच लाख प्लस बीस हज़ार। अच्छा इधर मार्केटेबल सिक्योरिटी आपने एक लाख की बाय की है तो एक लाख से आपका बैलेंस क्या हो जाएगा, घट जाएगा। एडवांस रेंट पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, स्टॉक पे भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। और इधर से मार्केटेबल सिक्योरिटी कितने रुपए की, एक लाख से बढ़ जाएगी। ठीक है, मार्केटेबल सिक्योरिटी एक लाख से क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। capital पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्रेडिटर पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। बैलेंस बताएंगे, three, three lakh, three lakh fourteen thousand plus six thousand, यहाँ पे छः हज़ार प्लस एक लाख प्लस एक लाख पाँच लाख प्लस बीस हज़ार। ठीक, उसके बाद अगला क्या है बेटा, कैश सेल। अब देखिए बीस हज़ार का था, तीस हज़ार में बेच दिया, बीस हज़ार का था, तीस हज़ार में बेच दिया। तीस हज़ार से आपका कैश बैलेंस बढ़ गया, एडवांस पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, स्टॉक आपका कितने से घटा, बीस हज़ार से, मार्केटेबल सिक्योरिटी पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, और इधर से आपका capital दस हज़ार से बढ़ गया, और Liability यानी क्रेडिटर पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा। यहाँ बैलेंस कितना आ जाएगा भाई, जल्दी से बताएंगे, three lakh forty four thousand, three lakh forty four thousand plus आपका six thousand plus eighty thousand plus आपका कितना, वन लाख और इधर कितना हो जाएगा बेटा? हाँ, पाँच लाख दस हज़ार और यहाँ पे कितना? बीस हज़ार। ठीक, उसके बाद अगला पॉइंट क्या है आपका कैश सेल के बाद? ये रहा, ड्यूरिंग द ईयर आपका रेंट एक्सपायर हुआ है कितने रुपए का? दो हज़ार का। ठीक है, रेंट एक्सपायर, कैश पे कोई प्रभाव नहीं पड़ा, आपके एडवांस रेंट पे दो हज़ार से क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा ये। स्टॉक पे कोई भी दिक्कत नहीं होगी, सिक्योरिटी पे भी कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन आपके capital में दिक्कत दो हज़ार से पड़ जाएगा और यहाँ पे भी कोई प्रभाव नहीं पड़ा। चलो फिर आगे बढ़ेंगे। बैलेंस बताइए, three lakh forty four thousand plus four four thousand plus eighty thousand plus one lakh, five lakh eight thousand plus twenty thousand. ठीक है बेटा, ओके। रेंट एक्सपायर के बाद अब ये वाला अगला पॉइंट देखिए, ये हो गया। कमीशन वाला देखिए, आपने पेड किया है कितना? एक हज़ार। ठीक है, कमीशन पे करो, कमीशन पेड एक हज़ार से आपका कैश बैलेंस क्या हो जाएगा? घट जाएगा। रेंट पे कोई प्रभाव नहीं। फिर ये क्या था स्टॉक ना, इस पर भी कोई प्रभाव नहीं, मार्केटेबल सिक्योरिटी पे भी कोई प्रभाव नहीं। आपका एक हज़ार से capital क्या हो जाएगा? घट जाएगा, और क्रेडिटर पे भी कोई प्रभाव नहीं। बैलेंस three lakh forty three thousand plus four thousand, जी बताओ। यो प्लस अस्सी हज़ार प्लस इधर आपका एक लाख, इधर पाँच लाख सात हज़ार प्लस इधर बेटा कितना? दो हज़ार, सही है ना? हाँ, तो मैं भी बीस ही हज़ार लिख रहा हूँ, बोलने में अलग होता है, आगे देखेंगे। अरे ठीक है भाई, माई मिस्टेक। चलिए, रिसीव कैश डिविडेंड फोर थाउजेंड, बेटा कैश आया है आपके पास तो आपका डिविडेंड रिसीव बेटा फोर थाउजेंड से फोर थाउजेंड ना कैश बढ़ जाएगा, रेंट पे कोई प्रभाव नहीं, स्टॉक पे कोई प्रभाव, मार्केटेबल सिक्योरिटी पे, capital पे आहे नहीं, चार हज़ार से बढ़ेगा ना। ऑल राइट बेटा यहाँ पे कितना, थ्री लाख फोर्टी सेवन थाउजेंड, यहाँ पे बेटा पाँच लाख ग्यारह हज़ार, यहाँ पे बेटा दो हज़ार ना, बीस हज़ार, अरे ठीक है बीस हज़ार। आगे देखो फिर अगला क्या था बेटा, ये रहा ना। अब देखो ताहिर यानी जो क्रेडिटर था हमारा कितने रुपए का था, बीस हज़ार का, कितने में फुल सेटलमेंट हुआ है, यानी पाँच सौ रुपया प्रॉफिट हो गया कि नहीं हो गया, पाँच सौ रुपया हमारा क्या हो गया, डिस्काउंट हो गया। तो देखो कैसे करेंगे, देखो ध्यान से, paid to creditor, paid to creditor, ठीक है, बीस हज़ार के जगह उन्नीस हज़ार पाँच सौ, यानी हमारी जेब से पैसा घटा कितना होगा, उन्नीस हज़ार पाँच सौ। इस पर कोई प्रभाव नहीं, इस पर कोई प्रभाव नहीं, इस पर कोई प्रभाव नहीं। इधर पूरा का पूरा कितना, बीस हज़ार, और इधर प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट क्या करेंगे बेटा, जोड़ देंगे हम, कितना रुपया, पाँच सौ रुपया। समझे कि नहीं समझे इस पॉइंट को, समझो ध्यान से समझो भाई। आपको पेमेंट कितना करना था, बीस हज़ार, लेकिन पेमेंट किया कितना आपने, उन्नीस हज़ार पाँच सौ, तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ से आपका कैश घटेगा कि नहीं घटेगा, और उधर से मेरी Liability कितने रुपए की घट जाएगी, बीस हज़ार से, मुझे पाँच सौ का प्रॉफिट हुआ कि नहीं हुआ, और प्रॉफिट क्या करते हैं हम लोग, capital में जोड़ देते हैं, बस हो तो गया सिंपल। बेटा बैलेंस यहाँ बताएंगे, थ्री फोर से इस बार की इस टेस्ट में ये सब आएगा बेटा, याद रखे रहना, और नहीं तो क्या, कल है टेस्ट ये सारे नहीं बेटा। अच्छा एक टीचर को सर ही क्यों कहा जाता है, क्यों नहीं, क्योंकि वो सर हैं, और सर क्या होता है, बॉडी का सबसे इम्पोर्टेंट हिस्सा होता है, ये भी आप जानो बेटा। इसका बताओ।
पाँच लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ और इधर ज़ीरो। चलो आगे देखेंगे, क्रेडिट टू क्रेडिटर हो गया। फिर क्या कहता है आपका, ये रहा विड्रॉ किया आपने छः हज़ार, तो छः हज़ार विड्रॉ किया है तो इन्वेंट्री घटेगा बेटा, है ना, स्टॉक विड्रॉ लास्ट इक्वेशन। कैश पे कोई प्रभाव नहीं, रेंट पे कोई प्रभाव नहीं, स्टॉक पे कोई प्रभाव, हाँ जी कितना, माइनस छः हज़ार। मार्केटेबल सिक्योरिटी पे कोई प्रभाव नहीं, इस पे कोई प्रभाव, यस सर छः हज़ार घटेगा और ये तो ज़ीरो का ज़ीरो ही रहेगा। इधर हो गया ज़ीरो, इधर बेटा three lakh seven twenty seven thousand five hundred plus four thousand plus seventy four thousand plus one lakh, और यहाँ पे बेटा पाँच लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ, पाँच लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ माइनस छः हज़ार, पाँच लाख पाँच हज़ार पाँच सौ, पाँच लाख पाँच हज़ार लीजिए, ये आ गया आपका फाइनल इक्वेशन। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो आज की क्लास के लिए इतना ही, और कल मिलेंगे, अ, कल की क्लास में। तब तक के लिए आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। किसी भी समस्या के लिए आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं, या अगर हमारी आप बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप इसी नंबर पे इंक्वायरी कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। ख्याल रखिए आप सभी अपना। जय महाकाल।